Hello student, welcome to our amazing platform Sonu competition classes. I hope आपकी जो स्टडी है बहुत अच्छी तरीके से चल रही है और आप भी ठीक होंगे। तो आज हम देखिएगा कि अपने Relation और function का फिफ्थ लेक्चर करने वाले हैं। तो आज के लेक्चर में हम क्या करने वाले हैं, अपना जो गोल होने वाला वो क्या है भाई, यहाँ पे हम एक्सरसाइज क्वेश्चन करने वाले हैं। जो इसका फोर्थ जो लेक्चर हुआ था उसमें हमने पहले वाले जो फर्स्ट क्वेश्चन था उसके कितने पार्ट्स कर लिए थे, फोर्थ पार्ट कर लिए थे। जबकि आज हम करने वाले हैं अपने वन का फोर्थ फिफ्थ पार्ट से लेके फाइव क्वेश्चन तक, ठीक है, यहाँ तक हम करने वाले हैं। और देखिएगा कि इससे पहले जो हमारा जो एक से लेकर फोर्थ तक के क्वेश्चन हुए थे उनमें मेजर टॉपिक क्या था, जिसमें हमने क्या देखा था भाई, ये देखा था सिमेट्रिक क्या होता है, रिफ्लेक्सिव क्या होता है, और यहाँ पे क्या देखा था ट्रांजिटिव क्या होता है। ये इसके मेजर कॉन्सेप्ट्स हैं जो इन्हीं के ऊपर ये पूरा जो होल जो अपना एक्सरसाइज है वो तीन कॉन्सेप्ट्स पे बेसिक है, है ना, यानी बेस है। तो वहीं से हम देखिएगा कि स्टार्ट करते हैं अपना, देखिएगा कि आज का गोल ये होने वाला आपको पता है भाई। और इसमें देखो बेसिक बेसिक डेफिनेशन आपको याद होनी चाहिए, क्या है वो देख लीजिएगा। पहला अपने पास देखिएगा कि याद होना चाहिए अपना क्या भाई कि हम क्या पढ़ रहे हैं, तो भाई रिफ्लेक्सिव पता होना चाहिए कि रिफ्लेक्सिव प्रूफ कैसे करते हैं, ठीक है, कि भाई रिफ्लेक्सिव के लिए कैसे हम फाइट कैसे करते हैं भाई। रिफ्लेक्सिव Relation है तो हमें क्या बातें ध्यान में रखनी है जिससे कि हमारा क्वेश्चन क्या हो, सोल्व हो, ठीक है। तो ये जो रिफ्लेक्सिव की प्रॉपर्टी होती है वो किसी सेट होता है जो अपने पास डिफाइन होता है। क्या होता है भाई, जो Relation होता है वो किसी एक सेट के ऊपर डिफाइन है, तो फिर हम क्या लिखते हैं कि Relation कहाँ से ए टू ए तक होता है, और Relation आपको पता है भाई सबसेट होता है किसका, Cartesian Product का, तो ए क्रॉस ए हम इसको लिखते हैं, ठीक है। अब देखो कि भाई रिफ्लेक्सिव प्रॉपर्टी, रिफ्लेक्सिव Relation है वो एक सेट की प्रॉपर्टी होती है, तो इसका मतलब जो भी फॉर ऑल आपका जो ए होगा वो किस में से आएगा, सेट में से आएगा। और किसी ना किसी करके यहाँ पे ए और ए जो भी है, यानी कि ऑर्डर्ड पेयर ऑफ डबलेट्स है ना, वो आपके यदि कैसे ना करके आप क्या ले आओ उस Relation में ले आओ, तो आपका जो ये Relation होगा वो आपका क्या होगा भाई, रिफ्लेक्सिव होगा। इसके बाद में हम देखते हैं भाई आपका सिमेट्रिक, भाई सिमेट्री दो नंबर पे जो हमारा कॉन्सेप्ट होगा वो इसी में सिमेट्री होती है भाई, ठीक है, बोले तो सिमेट्री, सिमेट्री Relation भाई, भाई सिमेट्रिक Relation कैसे चेक करते हैं, ठीक है। सिमेट्रिक Relation में क्या होता है भाई, वही आपका Relation तो सेम टू सेम किसी ना किसी सेट पे डिफाइन ही होता है। और रिफ्लेक्ट, तो सिमेट्री में हम क्या करते हैं भाई, आपका कोई भी एक ऑर्डर्ड पेयर होगा जो कि आपके Relation में होगा, ये इंप्लाई क्या करता है कि जो इसका जो रिवर्स पार्ट है ना वो भी आपके किस में होगा भाई, Relation में आएगा, ठीक है जी। यानी कि क्या होता है भाई, ए बी है वो आपके Relation में आ रहा है, तो बी ए है वो भी आपके क्या आएगा, Relation में आएगा। ये हमें क्या करना पड़ता है, प्रूफ करना पड़ता है, ठीक है। अब देखिएगा कि आपके लिए आपका जो थर्ड पॉइंट है वो आपके लिए क्या होता है भाई, ट्रांजिटिव, जिसके लिए हम हर क्वेश्चन में क्या करते हैं, फाइट करते हैं भाई, है ना। तो आपको ये टॉप यानी कि मैं क्वेश्चन स्टार्ट करा रहा हूँ, हर लेक्चर नया होगा, उसमें हम ये तीन कॉन्सेप्ट तो जरूर से पढ़ते रहेंगे, ठीक है। और इसी के ऊपर बेस पे अपना पूरा एक्सरसाइज है, इसलिए मैं इनके ऊपर ज़्यादा आपको फोकस करा रहा हूँ, क्योंकि ज़्यादा बार हम करेंगे तो आपको बातें ध्यान में आएंगी, ठीक है, इसलिए। अब देखिएगा कि ट्रांजिटिव Relation, अब ट्रांजिटिव Relation के लिए क्या करते हैं भाई, किसी भी क्वेश्चन में हमें ट्रांजिटिव Relation शो करना है तो हम क्या करते हैं, ठीक है। तो उसमें देखो आपको एक Relation में ए कोमा बी आपको दिया होगा एंड क्या होता है कि भाई बी कोमा सी आपको कोई ना कोई एक ऑर्डर पेयर दिया होता है, ये जनरल पेयर है, ठीक है, जनरल ऑर्डर पेयर है। तो इसमें क्या होता है भाई, ये बी है वो तो हट जाता है और सी कोमा ये क्या करता है, ये यानी कि ये दोनों इंप्लाई करता है कि ये वाला होता है मेरे अंदर। यदि ये वाली हो जाती है बातें इंप्लाई तो वो आपका जो Relation है वो क्या हो जाता है भाई, ट्रांजिटिव Relation आ जाता है, ठीक है, यानी कि ट्रांजिटिव Relation. एक इसकी अनदर जो प्रॉपर्टी वो क्या होती है भाई, यानी कि वो कोई अपने आप को इतनी जब क्वेश्चन सोल्व करते हैं ना तब आपको फेस आउट होता है, तो वो देखिएगा कि क्या है, यदि आपके पास में यदि ए कोमा बी आपका Relation में है बट जबकि बी नाम से स्टार्ट होने वाला ऑर्डर्ड पेयर आपके Relation में नहीं है, ठीक है, तो ये आपका क्या होगा भाई, जो Relation होगा वो Relation क्या होगा, ट्रांजिटिव हो जाएगा। ये बड़ी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी जो आपको ध्यान में, Relation क्या होगा, ट्रांजिटिव होगा, ठीक है, यानी ट्रांजिटिव Relation होगा। अब चलते हैं अपने देखो क्वेश्चंस पे कि इसका पहला क्वेश्चन है भाई, ठीक है। पहला क्वेश्चन है कि देखो एक तो Relation किसके ऊपर डिफाइन है, देखिएगा कि क्या है, Relation R in the set A of a human being, यानी ए सेट के ऊपर डिफाइन है। ए सेट है कैसा, जिसके अंदर क्या है कि human beings in a town at a particular time given by, यानी कि पर्टिकुलर टाउन, यानी पर्टिकुलर टाउन में क्या होता है कि टाउन के अंदर एक ह्यूमंस का क्या है, कलेक्शन है भाई, ठीक है। तो उसने ये बोला भाई, यानी कि अपने पास ए सेट क्या हो गया भाई, अपने ह्यूमन बींग्स का कलेक्शन हो गया, ठीक है, ह्यूमन बींग्स बोले तो हम, ठीक है भाई। अब Relation क्या बोल रखा है कि ये एक्स और वाई एक ऑर्डर्ड पेयर आने वाला है जहां पे एक्स एंड वाई है वो work at a same place, यानी कि क्या होने वाला, work at a same place काम करते हैं वो, यानी कि एक कंपनी है उसी, यानी कि कंपनी है ये कोई भी ए नाम की कोई कंपनी है जिसके अंदर भाई एक ये व्यक्ति है और ये व्यक्ति है, ठीक है, यानी कि एक ए व्यक्ति है और बी व्यक्ति है, ये दोनों क्या कर रहे हैं, काम कर रहे हैं सेम प्लेस पे, ठीक है। ए नाम की कंपनी है जिसमें ए और बी क्या कर रहे हैं, काम कर रहे हैं एक जगह, ठीक है भाई। इसको हमें देखना है कि भाई ये इस क्या है, रिफ्लेक्सिव है, सिमेट्री है, ट्रांजिटिव है, यानी तीनों को हमें देखना है, ठीक है। तो भाई पहले जो आपको क्वेश्चन है सॉल्यूशन में, मैं हमेशा ये बोलूँगा कि जब भी हमें यहाँ पे मैं जो क्वेश्चन करा रहा हूँ वो हम ऐसे कर रहे हैं जैसे कि हम बोर्ड में जैसे लिखेंगे वैसे, ठीक है, तो आपको वही फॉलो करना है मेथड, ठीक है, तो वो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा सॉल्यूशन भाई। अब देखो पहले तो हम किसी भी क्वेश्चन में जो आपको गिवन होता है उसको लिखते हैं, ठीक है, जो आपका Relation है, जो आपका Relation है, Relation आर है वो इन ए सेट ए है, और ए सेट क्या है भाई, set A of human beings, क्या है भाई, ह्यूमन बींग्स का एक कलेक्शन है, ठीक है। इन जो भी आपकी सिटी है वो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब देखते हैं भाई, ठीक है। अब आपको क्या है भाई, इसका मतलब आपका जो Relation है वो कहाँ से कहाँ पे डिफाइन है भाई, ए टू ए आपको पता चल जाना चाहिए भाई ये डिफाइन है। और आपको जो गिवन Relation है वो आपके लिए क्या है भाई, इसके अंदर ए से एक्स और वाई है सच that, जिसमें एक्स एंड वाई है वो कहाँ पे करते हैं, at A work at same place, Y work at the same place, ठीक है, work at the same place, यहाँ तक है। अब देखो इसको हमें क्या दिखाना है भाई, रिफ्लेक्सिव भी दिखाना है, ट्रांजिटिव भी दिखाना है। तो आपको देखो जहाँ तक आपको लगे कि हमें देखो शो आउट क्या करना है इस क्वेश्चन में, शोइंग that क्या करने वाले हैं, वो भी आप क्या लिख दो, अलग पेन से लिख सकते हो, रेड से मत लिखना बोर्ड में, ब्लैक से लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। यहाँ से क्या होगा भाई, हमें शो आउट क्या करना है भाई, शो आउट के लिए देखो रिफ्लेक्सिव दिखाना है, रिफ्लेक्सिव Relation, और क्या दिखाना है भाई, ये आपको लिखना है भाई सिमेट्रिक Relation, और क्या है आपके लिए ट्रांजिटिव। ये आपके लिए खुद को भी ये एक बार में पूरा कंप्लीट एक क्वेश्चन कराऊंगा जिसमें हमें क्या क्या करना है ये आपको पता होना चाहिए, ये आपको है। तो अब इसके ऊपर वर्क करने वाले रिफ्लेक्सिव पे, अब देखते हैं भाई पहला वर्क हमें करना है भाई रिफ्लेक्सिव पे आ जाओ कि भाई रिफ्लेक्सिव है, रिफ्लेक्सिव Relation, ठीक है जी। अब रिफ्लेक्सिव Relation को देखने वाले हैं तो इसमें क्या करते हैं भाई, आपका जो भी सेट है आपके पास देखो फोर ऑल ए है जो कि आपके पास ए सेट के ऊपर है, ठीक है। अब आपका यहाँ पे एक Relation आपको गिवन है, कोई दिक्कत नहीं है। अब मेरे को कहाँ कहाँ पे पहुँचना है, मेरे को इस तरीके से करके ए कोमा ए के ऊपर पहुँचना है मेरे को। अब मैं ये कैसे बोलूँ, यानी कि इसके बीच का मैथमेटिक्स क्या ऐड करूं जिससे कि मेरे को यहाँ पे आए। अब देखो ए कोमा ए है, यानी कि ए है तो वो इस किसी ना इस प्रॉपर्टी से गुजरेगा। इसका मतलब हम इसको लिखते हैं पहले क्या है भाई, यहाँ पे मैंने ए लिया तो एक्स की जगह ए एंड जो ए है, है ना, वो क्या करता है भाई, वर्क एट क्या करेंगे भाई, at the same place, same place, अब देखो यहाँ पे क्या हुआ कि इसने क्या बोला, यदि हमने ये बोला कि फॉर ऑल ए जो ये ए है तो उसमें देखो आपका डबलेट्स का सेट होना चाहिए, डबलेट्स है ना कि खुद का खुद से, यानी कि वो होना चाहिए। अब देखो यदि मैं कहाँ पे काम कर रहा हूँ तो वहाँ पे मेरी जो इमेज है वो भी काम करेगी, बोले तो परछाई, तो इसका मतलब ए एंड ए, अब है क्या ए एंड ए यानी मैं और मैं, तो वहीं पे काम करूँगा ना, क्या होगा उससे कि दो बार ए लिखा मैंने, ए एंड ए है तो मैं और मैं क्या कर रहा हूँ, at a work same place, यानी कि मेरी परछाई भी वहीं पे काम करेगी भाई, A comma A same to same तो वही होगी ना जो मैं हूँ, वैसा कौन होगा, मेरी परछाई होगी, इसका मतलब ये है। तो यानी कि मैं और मैं यहाँ पे सेम काम करूँगा, इसका मतलब ये प्रॉपर्टी सेटिस्फाइड होगा। दैट मीन्स ये क्या होगा, ए कोमा ए क्या होगा आपका इस Relation में आएगा। Relation में आते ही जो आपका Relation है वो क्या होगा कि Relation आर इज क्या होगा आपका, रिफ्लेक्सिव होगा भाई, रिफ्लेक्सिव Relation, ठीक है। रिफ्लेक्सिव Relation कैसा है ये थोड़े आपको थोड़ा समझना पड़ेगा कि जैसे भाई ये मेरा एक वर्क प्लेस है जहाँ पे मैं हूँ और यहाँ पे मेरी कोई ना कोई परछाई है, तो क्या होगा भाई ए और ए क्या होगा, कोई ए है और ए ही है, यानी खुद का खुद एक जगह ही तो काम करेगा, दूसरी जगह थोड़ी ना कर सकता हूँ मैं, एक ही जगह करूँगा ना, इसलिए। तो ये आपको समझने के लिए कोई भी ए नाम की कंपनी है जहाँ पे मैं काम करता हूँ तो मेरी परछाई भी वहीं पे काम करेगा, इसका मतलब ए कोमा ए क्या है कि work at a same place, ठीक है। तो ये आया पहला आपका आ गया ये रिफ्लेक्सिव। दूसरा क्या भाई, सिमेट्रिक, सिमेट्रिक Relation. अब देखो सिमेट्रिक Relation में क्या होता है कि भाई आपको क्या होता है कि उसमें आपको ए कोमा बी तो आपका क्या होता है Relation में होता है, बट उसका जो रिवर्स है ना वो आपको दिखाना पड़ता है कि वो आपके किस में हो भाई। ये इंप्लाई करता है कि इसका जो रिवर्स है, यानी कि वो बोलता है कि मैं सीधा तो इस Relation में हूँ तो उल्टा करके भी देखोगे ना तब भी मैं इस Relation में आता हूँ, तो वो हमें बताना है, ठीक है। तो इसका मतलब देखो ये आपके Relation में है तो दैट मीन्स ये आपके किस में होगा भाई, ये किस में होगा आपके उस जो Relation है Relation की प्रॉपर्टीज से गोज थ्रू होता हुआ होगा। तो इसका मतलब हम क्या कर सकते हैं, पहले तो यहाँ पे थोड़ा सा हम क्या करें, एक्स वाई में क्वेश्चन दिया हुआ है ना तो इसको एक्स वाई कर लेते हैं, ठीक है। उसमें पहले वाले में कोई दिक्कत नहीं है, एक्स और यहाँ से क्या होगा वाई एक्स, ठीक है ये। और इसमें भी आप करना चाहो तो आप कर सकते हो, यहाँ से यहाँ पे देख लो ए कोई भी है तो ए एक्स यहाँ पे एक्स होगा तो यहाँ से एक्स कोमा एक्स का एक ऑर्डर पेयर आ जाएगा, ठीक है, ये बात। अब चलते हैं आगे। देखो एक्स और वाई है, यदि ये सीधा है तो इसके अंदर उल्टा भी इसके अंदर होना चाहिए भाई। ये Relation में, इसका मतलब ये Relation की प्रॉपर्टी से काम करता है। एक्स एंड वाई क्या करेगा, work at the same place. ये देखो ये मेरी ए नाम की एक कंपनी थी जिसके अंदर क्या है भाई, एक तो ए व्यक्ति काम कर रहा है, एक देखो बी, सॉरी यहाँ पे एक तो एक्स नाम का व्यक्ति काम कर रहा है, एक वाई नाम का व्यक्ति काम कर रहा है। तो ये आपकी कोई कोई क्या है, ए नाम की का है, क्या है, कंपनी है। तो इसके अंदर दो व्यक्ति काम कर रहे हैं भाई। ये कंपनी है ए नाम की जिसके अंदर सेम लोकेशन है, ठीक है, यानी कि ए कोई कंपनी है, लोकेशन है, समझ लो ये जयपुर में काम कर रहा है। तो इसी में अब एक दिन क्या हुआ, एक दिन पहले तो मैं आ गया, एक दिन क्या हुआ, एक दिन मैं पहले आ गया, दूसरे दिन वो लेट आ गया। एक दिन क्या हुआ, वो पहले आ गया और एक दिन मैं आ गया। तो उसे कोई यानी कि पोजीशंस का इंटरचेंज होने का कोई ये तो है नहीं कि वो पोजीशन जैसे हम चेंज कर देंगे तो वो किसी दूसरी कंपनी में काम करने लग जाएगा, वो उसी कंपनी में काम करेगा। इसका मतलब एक्स और वाई एक जगह काम कर रहे हैं तो मैं इसको वाई और एक्स लिख दूं तो कोई फर्क पड़ने वाला है नहीं। तो इसका मतलब ये इम्प्लाई यहाँ से ही हो जाएगा कि वाई एंड जो वाई ऑफ एक्स है वो क्या करेंगे भाई, वर्क एट दी क्या करेंगे, सेम प्लेस, सेम प्लेस, ठीक है, इस तरीके से यहाँ पे आने वाला है। तो इसमें क्या करूँगा, तो यहाँ पे अब देखो इसका मतलब देखो पहले जब एक्स और वाई था तो इसका ऑर्डर्ड पेयर किसमें था, आपके Relation में था। अब देखो इसको पहचानो, पहले वाई है तो मैं क्या करूंगा भाई, आपका जो वाई है पहले लिखूंगा फिर एक्स लिखूंगा, जो कहाँ पे बिलोंग कर रहा है वो आपके किस में कर रहा है, Relation में बिलोंग कर रहा है। तो यही तो हमें प्रूफ करना था भाई। ये क्या करता है, ये वाला इंप्लाई करता है कि वाई कोमा एक्स वो आपके Relation में आना चाहिए, तो वाई कोमा एक्स वो आपके Relation में आ गया, ठीक है। तो यहाँ से ये यहाँ पे क्लियर है, आई होप आपको भाई सिमेट्रिक कैसे दिखा रहे हैं, ठीक है। यहीं से अब देखो दूसरा जो आपके लिए पॉइंट आने वाला है वो आपके लिए आने वाला है ट्रांजिटिव, ट्रांजिटिव Relation, ठीक है। ट्रांजिटिव Relation क्या होता है भाई, ठीक है। तो इसके अंदर आप देखना चाहोगे तो आप लिखोगे कि y कोमा आपका Relation में है और जो आपका y और z है वो भी आपका क्या है, एक Relation में है। तो ये इम्प्लाई करता है कि जो आपका x कोमा z होगा वो भी आपका किस में होगा, Relation में आएगा, ठीक है। यह आपको प्रूफ करना है। तो इसको प्रूफ करना है, क्या करना है अपने को, x और y क्या होंगे, एक जगह ही काम करते हैं, x और z किसकी जगह, एक ही जगह काम करते हैं, ठीक है। तो पहले दिन देखो इसको समझना है तो ये Relation में आ रहा है, इसको लिखो भाई x and y works, work at same place, ठीक है। दूसरा क्या होगा भाई, दूसरी जो प्रॉपर्टी है वो क्या है कि भाई आपका वाई और जेड भी तो यानी कि इस Relation में आ रहा है, वो आ रहा है, तो वो भी लिखो भाई कि Y and Z, Y and Z work at same place. देखो इसको थोड़ा सा आपको फील करना आना चाहिए भाई हो क्या रहा है, है ना, और कुछ भी नहीं, बस ओनली वर्डिंग वर्डिंग की बातें हैं और कुछ भी नहीं करना होता है, बस सीधे। अब देखो कि यहाँ पे क्या हुआ कि एक कंपनी है, कोई ए नाम की कंपनी है, इधर भी कोई ना कोई देखो कैसे आ रहा है कि ये देखो एक अक्स एक व्यक्ति है और ये यानी कि दोनों एक ही कंपनी में काम कर रहे हैं। अब देखो एक दिन क्या हुआ कि ये वाई और जेड के साथ आ गया, यानी एक दिन तो वो एक्स के साथ आया कंपनी में, दूसरे दिन क्या हुआ कि भाई वो वाई और जेड के साथ कंपनी में आया। बट देखो वाई कहाँ पे काम कर रहा है, ए कंपनी में, तो जेड को भी कहाँ पे काम करना पड़ेगा कंडीशन के अकॉर्डिंग। यदि वाई और यानी कि यहाँ पे क्या होगा, वाई और जेड क्या होते हैं सेम, तो हमें पता है कि वाई तो ए में काम कर रहा है, इसका मतलब जेड को भी ए में काम करना पड़ेगा। अब देखो कि यहाँ से देखो कि तो भाई ये, ये भी तो एक ही में ही काम करेंगे ना, कि भाई एक दिन क्या हो गया ये दोनों साथ में आ जाएंगे एक्स और जेड, कोई फर्क थोड़ी ना पड़ेगा, क्योंकि काम तो वो भी ए में ही करेगा, क्योंकि ये ए में है तो दोनों में किस में एक ए, ए नाम की कंपनी में काम कर रहे हैं एक्स और जेड, सिंपल है। यानी कि उसको थोड़ा सा फील करना आना चाहिए आपको, हम कैसे फील करें भाई इस चीज़ को, यानी कि ये सिमेट्री है तो कैसे है, तो वो ऐसे है कि भाई एक्स और वाई है जो कि ए नाम की कंपनी में काम कर रहे हैं, वाई और जेड कैसे ए में आया, क्योंकि यहाँ पे वाई है वो ए में काम कर रहा है तो इसलिए जेड भी ए में करेगा। अब देखो ये तीनों ही एक कंपनी में काम करेंगे कि भाई एक्स वाई जेड है वो तीनों ही एक कंपनी में काम कर रहे हैं, तो एक्स और जेड भी एक ही कंपनी में काम करेंगे, इसलिए तो ये I hope ये आपको बातें समझ में आई होंगी, इसके पीछे की रीजनिंग है भाई ये, ठीक है, कि क्या है। इसलिए तो यहाँ से हम क्या लिखने वाले, ये आएगा भाई, ये इंप्लाई करता है ये, दिस इंप्लाई ये और दिस इंप्लाई ये, तो यहाँ से X and Z work at same place, ठीक है, इसको एक जगह काम करता है यहाँ से, तो इसका मतलब ये क्या हुआ कि भाई एक्स कोमा जेड है, एक्स कोमा जेड है वो आपके किस में आ गया, Relation में आ गया। हेंस जो आपका Relation है आर इज ट्रांजिटिव Relation क्या है। और यहाँ पे भी ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे भी ये लिख लो कि hence Relation R is relation R is क्या होगा आपका, सिमेट्रिक होगा, सिमेट्री Relation. ये आपको देखो इस तरीके से बोर्ड में करके आओगे तब आपको फुल में से फुल मार्क्स आएंगे। जो आप क्या कर रहे हो, क्या आपको गिवन है, क्या आपको फाइंड आउट करना है, आपका फोकस कैसे रहने वाला है, कैसे चीज़ों के साथ डील करने वाले, यह आपका अच्छी तरीके से होना चाहिए, ठीक है। I hope ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। इसी का देखो सेम वर्जन है कि अब की बार क्या है हो रहे हैं कि एक्स और वाई दो पर्सन है जो कि एक ही जगह रह रहे हैं, वो एक जगह कंपनी में काम कर रहे थे, अब की बार एक जगह रह रहे हैं, सेम टू सेम है, कुछ भी लाइन टू लाइन कुछ भी चेंज नहीं होगा। देखते हैं भाई कैसे करते हैं, ठीक है। तो यहाँ से देखो भाई पहले वही काम करने वाला है, सॉल्यूशन है ये। और आपको देखो गिवन क्या है वो देखता हूँ भाई। गिवन आपको देखो क्या है, एक Relation है भाई R, relation R in the set A of human being, ठीक है। ह्यूमन बींग्स का आपको सेट दिया हुआ है, इसका मतलब Relation कहाँ से कहाँ पे डिफाइन है ये बातें आपको पता होना चाहिए। ए टू ए डिफाइन है, ठीक है, यहाँ से। अब इसके बाद में हम क्या करने वाले हैं भाई, आपको एक Relation भी दिया हुआ है कि Relation आपको दिया हुआ है भाई एक्स और वाई का एक ऑर्डर्ड पेयर है जिसमें एक्स एंड वाई कहाँ पे रहते हैं कि live in live in the same locality, same locality, ठीक है। ये यानी कि वो एक ही जगह रह रहे हैं, कोई भी आपका गांव समझ लीजिए कि एक्स और वाई एक दो व्यक्ति हैं, दोनों फ्रेंड है, जो कि एक क्या रह रहे हैं जयपुर या कहीं पे भी अच्छी सिटी सुन लो आप, ठीक है, यानी कि भाई कहाँ पे रहना चाहते हो आप, यानी कि आप रहना चाहोगे हिमाचल प्रदेश में, भाई उत्तराखंड में, तो यहीं पे समझ लो ये यूके है, ठीक है, उत्तराखंड है भाई, यूके का मतलब वो नहीं है यूनाइटेड किंगडम ऑफ, ठीक है। तो यहीं से भाई यहीं पे हम स्टार्ट करेंगे अपना क्वेश्चन। अब वो आपको देखिए शो आउट क्या क्या करना है वो आपको अब की बार खुद को लिखना है, ठीक है। इससे पहले वाले में मैंने लिख रखा है कि शो आउट क्या करने वाले हैं, कि भाई रिफ्लेक्सिव है, ट्रांजिटिव है और सिमेट्री है, ये चीज़ें आपको लिखनी है, ठीक है। अब पहला मैं मेजर फोकस किसके ऊपर करने वाला हूँ, वो करने वाला हूँ अपने रिफ्लेक्सिव पर, देखते हैं भाई। तो यहाँ से वही रिफ्लेक्सिव, रिफ्लेक्सिव Relation, देखो रिफ्लेक्सिव Relation ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, इसी में वही काम करने वाला हूँ, फॉर ऑल एक्स जो भी आएगा, यानी जो भी ह्यूमन बीइंग है मेरा ए में से आएगा, ठीक है, कोई भी उसका नाम suppose that A one B one होगा तो वो देखिएगा, देख लेंगे हम, ठीक है, जो भी है भाई। एक्स नाम का हमने कोई जनरली आर्बिट्रेरी एलिमेंट अपने सेट में से उठाया। अब मेरे को उसको क्या प्रूफ करना है कि मेरे को प्रूफ करना है कि भाई ये जो गिवन है मेरा ये क्या होना चाहिए, एक्स कोमा एक्स बिलोंग किस में करना चाहिए मेरा Relation में। कहने का मतलब है कि डबलेट्स यानी कि खुद एंड, यानी कहने का मतलब क्या होगा कि यहाँ से यदि ये गुजरेगा तो ये क्या बोल के गुजरेगा, यानी कि इस प्रॉपर्टी से गुजरेगा, यानी कि प्रॉपर्टी से गुजरेगा तो ये क्या बोलेगा, X and X live in a same locality, live in a, live in a same locality या लिव इन दी, ठीक है, सेम लोकेलिटी, यानी कि वो वहां पे रह रहा है। तो क्या बोला, यानी कि मैं और मैं, यानी कि खुद, यानी कि X and X live in the same, यानी कि मैं हूँ और वहीं पे मैं हूँ। कहने का मतलब क्या हो गया, मैं और मेरी परछाई तो वहीं पे रहेगी और कौन रहेगा। सपोज that कि यही बात है कि एक, एक ऐसा प्लेस है जहाँ पे एक तो मैं खुद हूँ, ए नाम का व्यक्ति हूँ, तो वहीं पे ए खुद है, तो यहाँ से क्या, क्या हो गया, यानी कि ए क्या होगा, रहेंगे तो वो ए ही और रहेंगे उसी लोकेलिटी में, यानी कि ये खुद व्यक्ति है, ये उसकी परछाई है, इमेज है, तो इमेज तो हमेशा ही व्यक्ति के साथ ही रहेगी, कभी पीछा नहीं छोड़ती। इसका मतलब दोनों एक ही जगह रहेंगे। समझने के लिए ये एग्जाम्पल भी परछाई से हम समझ सकते हैं, हाँ भाई अपना ए है, हम खुद हैं तो अपनी परछाई भी अपने साथ है, that means A comma A, और तो कोई खुद के इक्वल हो नहीं सकता। हम शकल में भी कुछ इफेक्ट हो सकते हैं, पूरे का पूरा तो इफेक्ट सेम टू सेम तो मिलेंगे नहीं ना हम शकल्स भी, इसलिए तो यहाँ से ये देखो, ये समझने का आइडिया है और ये बात सत्य है कि खुद का खुद है वो एक ही जगह रह पाएगा, किसी दूसरी जगह तो रह नहीं पाएगा। मैं खुद हूँ तो एक टाइम पे एक ही जगह रहूँगा, दूसरी जगह तो रह नहीं पाऊंगा, इसलिए तो X live in the same locality, that means हमेशा खुद का, यानी कोई भी आप ले लो, कोई भी व्यक्ति जिसमें एक्स कोमा एक्स यानी कि हर ऑर्डर्ड पेयर आपको इस Relation में मिल जाएगा, ठीक है। इसके बाद की देखो चर्चाएं हम नेक्स्ट पेज पे करते हैं, भाई कौन सा सिमेट्री है, सेम टू सेम चलने वाला है, कोई दिक्कत नहीं होगी। सिमेट्रिक Relation, ठीक है भाई। सिमेट्रिक Relation क्या है कि सिमेट्रिक Relation बोलता है कि यदि आपका एक्स कोमा वाई यदि आपके Relation में है तो मेरे को बता दो कि क्या वाई कोमा एक्स भी मेरा इस Relation में है, क्या है एक, है ना, कि ये बताना कि यदि वो सीधा है वो आपके Relation में है यानी गिवन है, तो क्या ये इम्प्लाई करता है कि वाई कोमा एक्स भी आपका किस में होगा, वो इस Relation में आएगा, ठीक है। तो आपको गिवन क्या है कि भाई ये तो आपको गिवन है, ठीक है। इसका मतलब जो एक्स एंड जो आपका X and जो वाई है वो क्या है, live in the same place, live in the same locality, रे सॉरी, यानी कि एक जगह रह रहे हैं, सेम लोकेलिटी में रह रहे हैं। कहने का मतलब भाई ये आपकी एक समझ लो यूके नाम की एक कंट्री है जिसमें आप रह रहे हो, जिसमें आपका एक, एक फ्रेंड है वो भी वहीं पे रह रहा है, अक्स है और ये भी रह रहा है। अब की बार हम क्या करेंगे भाई, इनकी पोजीशंस चेंज कर देंगे, वाई और एक्स है, है ना, और यूके में ही रह रहे हैं तो क्या फ़र्क पड़ेगा, कुछ फ़र्क थोड़ी ना पड़ने वाला, वही बात है। इसका मतलब यहाँ से हम क्या कर देंगे, क्या हम इसको ऐसे लिख देंगे Y and X lives in, live in the same locality, कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला। इसका मतलब देखो जब ये था तो यह आपका इस Relation में था, तो ये क्या, क्या आएगा, पहला, पहला एलिमेंट पहले स्थान पे, एक्स एलिमेंट दूसरे स्थान पे, तो ये किस में आ गया आपका Relation में आ गया। तो हेंस आपका जो Relation है वो आपका क्या हो गया, हेंस Relation आर इज क्या हो गया, आर इज सिमेट्रिक हो गया, सिमेट्रिक Relation, सिमेट्रिक Relation ये। तो हर क्वेश्चन में जब भी आप एंड करो ये वाली जरूर से लाइनें लिखनी जो आपको कंक्लूजन में पूछी गई है, ठीक है। अब इसी के बाद में हम चलते हैं भाई अपना जो इसी का नेक्स्ट पार्ट है वो क्या आपका ट्रांजिटिव है, ठीक है, ट्रांजिटिव Relation. अब इसमें क्या होगा कि आपको गिवन होगा यदि इफ क्या होगा कि एक्स कॉमा वाई है एंड यहाँ पे भी आप इफ लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, इफ का मतलब ये गिवन है और आपको ये प्रूफ करना है, ठीक है। इफ एक्स वाई एंड यह आपके Relation आर में होंगे एंड जो आपका वाई कोमा जेड होगा वो भी आपके किसमें होगा, Relation में होगा। तो ये इम्प्लाई करता है कि यहाँ से क्या होगा, एक्स कोमा जेड होगा वो भी आपके Relation में आएगा, ठीक है। इसके बाद की बात है, अब देखो क्या करता है, जो भी हमें गिवन है ये Relation में, ये Relation में है, तो ये क्या होगा, Relation की प्रॉपर्टीज से गोज थ्रू होगा। Relation क्या बोलता है कि जो आपका एक्स और एक वाई है वो क्या होता है, live in the, live in the same locality, ठीक है। इसी में देखो दूसरा क्या आएगा, वाई Y and Z lives in the same locality, ये आने वाला है, ठीक है। ये आपको लिखना है, आपको खुद को लिखना है, ये आप एग्जाम में मत करके आना, ठीक है, ये आपको ये लिखना है, ठीक है, आपको ध्यान में रखना है। अब इसी में ये क्या होगा भाई, आपको पता है भाई, ये आपके लिए देखो एक लोकेलिटी है जिसमें क्या हो रहा है, एक्स और वाई एक जगह रह रहे हैं, ठीक है। ये कोई भी यूके नाम की कंट्री है और इसी में देखो यूके नाम की कंट्री में क्या आया कि वाई और जेड भी आएगा। तो ये क्या हो गया, ये तीनों एक ही जगह, तो यूके नाम की कंट्री में ये तीनों ही आ गए भाई, एक्स आ गया, वाई आ गया, आपका जेड आ गया। तो हम इसको ये भी तो लिख सकते हैं ना, एक्स और जेड भी तो एक ही में आ गए ना सारे, यानी कि सारे के सारे किस में आ गए, यूके में आ गए। इसका मतलब यही हुआ भाई। और क्या होगा, ये इम्प्लाई करेगा भाई यहाँ से, तो यहाँ से क्या होगा, X and Z lives in the same locality. Hence आपका जो Relation है वही आपको लिखना है भाई। हमारा जो Relation है वो क्या हो गया, हेंस Relation आर इज क्या हो गया, ट्रांजिटिव हो गया, ट्रांजिटिव Relation, ठीक है, ये ट्रांजिटिव Relation, ये आ गया ट्रांजिटिव Relation. चलते हैं अब अपने नेक्स्ट क्वेश्चन में। ये तीनों चीज़ें प्रूफ हो चुकी है भाई, ये यहाँ पे लिख लेना आप भी line, hence the relation R is reflexive relation, ठीक है। यहाँ पे बी आपका कंप्लीट है भाई। इसी का देखिए सी पार्ट आपको क्या बोला है, तो सी पार्ट में देखिएगा कि इसको थोड़ा केयरफुली से डील करना है। देखिएगा कि क्या आपको Relation वही ह्यूमन बींग्स पे डिफाइन है, और आपको मेन इंपॉर्टेंट बात यह है कि Relation कैसे डिफाइन है। जो अक्स है वो क्या है कि वाई से क्या है एग्जैक्टली सेवन सेंटीमीटर क्या है टोलर है, यानी कि टोलर का मतलब छोटा है हो गया देन वाई, ठीक है। तो यहाँ से एक्स होगा वो क्या होगा, वाई से कितना होगा सेवन, टोलर का मतलब बड़ा होगा भाई, सॉरी, यानी कि ये कितना है भाई, इसका कहने का मतलब है जो एक्स है वो वाई से कितना है सात, यानी सेवन गुना बड़ा है। कहने का मतलब इसका मतलब स्ट्रिक्टली है, एग्जैक्ट है, इसका मतलब हमें सेवन इस तरीके से लिखना है, इसका मैथमेटिकल मीनिंग ये है, ठीक है। जो एक्स है वो आपका किसमें है, वो वाई से कितना है सेवन बड़ा है, ये बात है। अब चलते हैं भाई, इसमें जो भी गिवन कंडीशन है वो लिखेंगे, फिर उसको मैथमेटिकली सोल्व करते चलेंगे, ठीक है। तो यहाँ से देखो सॉल्यूशन हमेशा वही आपको एक ही मेथड अपनाना है किसी भी क्वेश्चन को करने का, यानी कि आपको गिवन क्या है, फाइंड आउट क्या करना है, है ना, फिर आपकी प्रोसेस नीचे से स्टार्ट हो जाएगी भाई, रिफ्लेक्सिव है, सिमेट्री है, ट्रांजिटिव है, ये सब, ठीक है। आपको एक मेथड फॉलो करना आना चाहिए। तो यहाँ से देखो आपको क्या है भाई, आपका Relation है वो तो किसके ऊपर है कि Relation are in A in the set A. जो सेट ए है वो कैसा, ह्यूमन बींग्स का है, ठीक है, ह्यूमन बींग्स का जो कि किसी एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के अंदर एक टाउन में रह रहे हैं, ठीक है भाई। इसके बाद में Relation ए के ऊपर डिफाइन है, तो हमें ये तो लिखने में किसी को दर्द नहीं होना चाहिए। ए टू ए आपका Relation डिफाइन है। अब Relation आपको क्या गिवन है वो भी देख लो भाई। Relation इसमें एक्स और वाई के ऐसे ऑर्डर्ड पेयर आएंगे सच दैट यहाँ पे क्या होगा कि एक्स है वो एग्जैक्टली, जो एक्स, एक्स है वो एग्जैक्टली कितना है भाई, सेवन सेंटीमीटर टॉलर देन है किससे, वाई से। यहाँ तक ठीक है सब कुछ। अब देखिएगा कि यहाँ से इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसी चीज़ को हम ये भी लिख सकते हैं कि Relation such that x y such that x है वो इक्वल है इसे वाई प्लस का सेवन, यह आपको आना चाहिए। यानी कि इसको हम और अनोखे तरीके से इस तरीके से लिख सकते हैं, ठीक है। इतना बड़ा Relation लिखते थोड़ी ना जाएंगे हमेशा ही। आपको देखो सो आउट क्या करना है वो आपको यहाँ पे लिखना है खुद को भाई। सो आउट आपको क्या करना है कि आपको रिफ्लेक्सिव देखना है, सिमेट्री देखना है, ट्रांजिटिव, ये तीनों चीज़ें आपको लिखनी है, ठीक है। सो आउट के लिए ये तीनों चीज़ें आपके लिए है भाई, यहाँ पे लिख देता हूँ, यानी कि इंडिकेट कर देता हूँ। फिर आपके लिए देखो भाई सॉल्यूशन में पहला पॉइंट आता है आपका रिफ्लेक्सिव, रिफ्लेक्सिव Relation, ये आया रिफ्लेक्सिव Relation. अब रिफ्लेक्सिव Relation समझ में आया कि इसके अंदर हमें ऐसे ऑर्डर्ड पेयर लेने हैं जो खुद का खुद से रिलेट करें। तो यहाँ से देखो, यदि देखो फॉर ऑल एक्स है वो आपके लिए देखो सेट के अंदर है और आपको प्रूफ क्या क्या करना है कि भाई ए कोमा ए यदि रिफ्लेक्सिव होता है तो वो आपके लिए कहाँ पे आएगा भाई, कि भाई ए कोमा जैसे एक्स होगा या तो एक्स कोमा एक्स में आएगा, नहीं होगा तो क्या होगा, या आपके किस में आएगा भाई, या आपके किस में आएगा, Relation में आएगा, और नहीं होगा तो क्या होगा, डज नॉट बिलोंग करेगा, ठीक है। अब देखते हैं भाई क्या हो रहा है यहाँ पे। अब देखते हो जैसे ही मैं इसको इस थ्री में से यानी कि अक्स लिया तो अक्स लेते हैं यानी डबलेट्स, यानी डबलेट्स का मतलब खुद का खुद से, तो वो इस प्रॉपर्टी से गुजरेगा, इस प्रॉपर्टी से गुजरेगा तो हम इसको क्या लिखेंगे, x equal to x plus का फोर। अब देखो एक्स प्लस का सेवन, कि कोई भी व्यक्ति अपने आप से कभी भी क्या सात गुना बड़ा हो सकता है, वो अपने आप के इक्वल हो सकता है, कभी भी एक्स प्लस सेवन नहीं हो सकता है ना। कि एक्स है वो कभी भी इसके इक्वल नहीं आएगा, दैट मीन्स एक्स है वो इसमें बिलोंग नहीं करेगा। एक्स इस यानी कि ये इसके इक्वल नहीं आया, इसका मतलब इसको क्या लिखेंगे, x comma x does not belong to relation, यानी कि खुद का खुद कभी भी सेवन से बड़ा नहीं होगा। मैं इतना ही हूँ तो मैं इतना ही रहूँगा, ठीक है।
यानी उसमें सेवन ऐड नहीं कर सकता। यही तो बात है भाई, खुद का खुद से सेवन बड़ा हो ही नहीं सकता खुद कभी, तो वही बात है। तो इसका मतलब एक्स है वो does not belonging to relation, that means ये आपका क्या होगा, hence relation is not, relation R is, R is not reflexive, not reflexive relation. ये आगे बात समझ में। तो relation हो गया पहला रिफ्लेक्सिव। अरे मैंने यहाँ पे relation relation ही लिख दिया, ठीक है, आप लिख लेना यहाँ पे रिफ्लेक्सिव, मैं लिख देता हूँ, आप तो फिर भी नहीं लिखोगे। ये आ गया आपका रिफ्लेक्सिव relation, ठीक है। ये चलिए अब आगे चलते हैं, अपना ट्रांजिटिव को देखते हैं। तो भाई यहाँ से आपके लिए देखो क्या आने वाला है, दूसरा सिमेट्रिक देखना है। ये अब सिमेट्रिक relation क्या कहता है कि आपको ये बोलेगा यदि मैं इफ, यदि उसमें क्या होता है भाई एक्स कोमा वाई आपका डायरेक्ट आ रहा है, है ना, तो एंड जो आपका वाई कोमा जेड होगा वो वाई कोमा जो एक्स आएगा वो भी क्या आएगा, इसी relation में आएगा, ठीक है। यहाँ पे क्या है, ये है। तो इसके लिए देखो क्या करते हैं हम, तो भाई ये तो आपके relation में है, इसका मतलब यह आपको किस में से जाएगा, एक्स इक्वल टू आपका किस में से, relation से गोज थ्रू होगा, तो relation की प्रॉपर्टी तो यही है। ये फर्स्ट इक्वेशन आपके सामने आई। अब आपको इसी की हेल्प से ये दिखाना है कि ये वाई कोमा एक्स आई। तो आपको देखो इधर देखना, यदि ये सपोज that यदि ये आपका relation में बिलोंग करता है तो कैसे दिखेगा भाई, y equal to x plus का सेवन, यानी इस तरीके का आना चाहिए। तो भाई देखो y को देखो ऐसे लिख सकते हैं क्या हम, इसको क्या लिख सकते हैं, इसको y equal to x minus का सेवन लिख सकते हैं, कोई दिक्कत, ठीक है। बट हमारा जो y है आना कैसा चाहिए था, इस तरीके से, बट यहाँ पे जो y है वो इस तरीके से नहीं आया, यानी कि x प्लस का सेवन नहीं आया। तो इसका मतलब क्या आएगा, जो आपका y कोमा x है वो आपके किस में नहीं आया, relation में नहीं आया। अब relation में नहीं आया तो आप क्या कहोगे कि ये क्या हो गया कि आपका नॉट सिमेट्री हो गया, क्योंकि y कोमा x आपका किस में आना चाहिए, इसमें आना चाहिए था, और मैंने ये एंड लिख दिया जो कि मैंने रॉन्ग राइट किया है।
ठीक है, इसको राइट करो भाई, यानी कि इम्प्लाई करेगा ये कि y कॉमा, बट ये तो इम्प्लाई कर ही नहीं रहा है कि हमारी जो बीच की मैथमेटिक्स होती है सिमेट्री दिखाने के लिए जो गिवन है ना उसी का यूज़ करके एंड तक पहुंचा जाता है। तो बट हमने ये देखा यदि सपोज ये ऐसा बिलोंग होता है तो अपने को इस तरीके का यहाँ पे आना चाहिए था, बट इस तरीके का आया नहीं। इसका मतलब y है वो does not equal to x plus का सेवन, क्योंकि y है वो इसके इक्वल आ रहा है। ठीक है, यहाँ से y है वो does not belonging to x आ गया, Relation में आ गया। दैट मीन्स हेंस जो आपका Relation होगा, hence relation R is not symmetry. तो ये क्या होगा, सिमेट्रिक Relation भी नहीं हुआ ये। ठीक है, सब कुछ। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट में, क्या है भाई, इसी का ट्रांजिटिव शो करना अपने को। ट्रांजिटिव शो में देखो तो भाई क्या होगा, देखते हैं ये। अब देखो ट्रांजिटिव में आपको देखना है भाई क्या करते हैं हम, ट्रांजिटिव Relation, ट्रांजिटिव Relation. अब ट्रांजिटिव Relation ये आया आपका क्या है यहाँ से, तो आपको पता होता है कि इफ इसमें क्या होता है भाई, आपके लिए x कोमा वाई है वो आपके किस में आता है, Relation में आता है, एंड जो y कोमा z है वो भी आपके किस में आएगा, Relation में आएगा। तो ये इम्प्लाई क्या करते हैं कि जो आपका x कोमा z होता है ना वो भी आपके Relation में आना चाहिए। ठीक है, वो आपके किस में आना चाहिए, Relation में आना चाहिए। तो इसकी ये प्रॉपर्टी आएगी, तो फर्स्ट वाला तो किससे गोस थ्रू होगा, x प्लस का सेवन वाई, सेकंड प्रॉपर्टी से। अब देखो ये भी आपका किस में आ रहा है, Relation में आ रहा है, ये आपका किस में आ रहा है भाई, Relation में आ रहा है। अब Relation में आ रहा है तो इसका मतलब क्या आएगा भाई, y, देखो y इक्वल टू z प्लस का सेवन आ रहा है, ये आपकी इक्वेशन सेकंड आई और ये आए ये। अब थोड़ा सा आपको ये दिखाना है कि भाई मैं यहाँ से कैसे ना कैसे करके x और y में पहुंचूं, क्योंकि x और y मेरे को दिख रहा है, यानी कि मेरे को क्या प्रूफ करना है, यदि ये आपका Relation में आएगा तो मैं क्या लिखूंगा, x प्लस का क्या लिखूंगा कि जो x है वो इक्वल होगा किसके, z प्लस का सेवन में, ये आएगा। अब मेरे को ये प्रूफ करना है तो देखता हूँ क्या कर सकता हूँ भाई, मेरे को x और y की टर्म्स लानी है, x और z की टर्म्स लानी है। तो यहाँ से देखो मैं y की वैल्यू पुट करता हूँ किसी दूसरे में, तो इक्वेशन फर्स्ट एंड सेकंड से तो क्या लिखूंगा, x equal to, x equal to क्या लिखूंगा भाई, y की जगह क्या रखूंगा, z प्लस का सेवन, ये तो यहाँ से x प्लस का z प्लस का क्या आएगा 14, बट यहाँ से देखो x क्या आना चाहिए आपका, यहाँ से आपका z प्लस सेवन आना चाहिए था, बट ये तो नहीं आया। इसका मतलब जो x है वो does not equal to x plus का सेवन है। तो हेंस आप क्या लिखोगे, हेंस जो आपका Relation जो r आया है, relation r is not transitive. क्या हो गया, ट्रांजिटिव Relation नहीं होगा ये, ठीक है। यहाँ पे तो आई होप आपको ये बातें समझ में आई होंगी, जैसे हम कर रहे हैं क्या कर रहे हैं ना। और ये आपको ये देखो आपको आगे से दिखना चाहिए कि ये हमें प्रूफ करना है, तो इसका मीनिंग इस Relation के अकॉर्डिंग क्या होने वाला है, वो होगा x प्लस का सेवन, बट यहाँ पे आ क्या रहा है x equal to z plus fourteen, तो ये ट्रू ही नहीं है, इसका मतलब ये गलत, यानी कि ये आपकी गलत बात है। तो इसका मतलब x है वो does not equal to z plus seven है, इसका मतलब यहाँ से क्या होगा कि यहाँ से होगा कि x कोमा z है वो आपकी किस में नहीं होगा, Relation में नहीं आएगा ये, ठीक है। या आपका ये तीनों चीज़ें कंप्लीट है, देख लो भाई यहाँ से ये और ये। चलिए अब आगे चलते हैं, इसका इसी का देखो, अब देखो थोड़ा सा हम थोड़ा Relation है तो देखो किसी के साथ वाइफ का होगा तो किसी के साथ हस्बैंड का Relation होगा, और किसी के साथ भाई का, फादर का, सिस्टर का, ये वाले Relation है। तो Relation तो अपनी रियल लाइफ में भी है तो मैथ में भी है, ये बात ध्यान में रखना। अब इसी का देखो आप फिफ्थ पार्ट देखो भाई, फिफ्थ क्या है, यानी कि फर्स्ट है कि relation R in the set A of human beings, ठीक है, एक ह्यूमन बींग्स है in a town at a particular time, ठीक है। ये सेम टू सेम सभी क्वेश्चंस में सेम है, और आपको एक Relation है थोड़ा सा अलग डिफाइन किया हुआ है, ठीक है भाई। चलते हैं क्या करते हैं इसमें, देखो सॉल्यूशन में तो वही बातें लिखनी है, आपका जो Relation है पहले क्या गिवन है वो लिखो, तो गिवन है वो आपको है कि relation R in the set A of human beings, human beings, ठीक है। इसी में दूसरा आपके लिए क्या आने वाला है ये है बात है। तो दूसरा देखो ये आपके पास ए सेट के ऊपर डिफाइन है, तो हम क्या लिख सकते हैं, such that A to A के ऊपर आपका डिफाइन है Relation. अब आपको Relation क्या गिवन है वो भी लिख दो भाई, कि आपको Relation गिवन है कि एक्स सच दैट एक्स, और ये क्या हो गया, x is wife of Y, ठीक है। एक्स है वो क्या है, वाइफ, क्या है, एक्स है वो वाइफ है किसकी, वाई की, ठीक है भाई, कोई दिक्कत नहीं है। इसका मतलब देखो एक्स है वो वाइफ है, इसका मतलब ये तो इसकी क्या हो गया, फीमेल वर्जन हो गया, ये इसका क्या हो गया, मेल, और इसको बोलेंगे तो ये इसका क्या हो गया, हस्बैंड हो गया, ठीक है।
यानी कि हस्बैंड को हम एच से दिखा, यानी कि एच से डिनोट कर रहे हैं, इसको थोड़ा अलग कलर भी दे दो, दिखे अपने को एच, ठीक है, हस्बैंड बोले तो, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए, ये आपका Relation है। अब आपको देखो यहाँ पे शो आउट क्या क्या करना है वो लिखो कि हम शोइंग आउट क्या क्या करेंगे, ठीक है, शोइंग आउट हो गया। इसके बाद में हम देखते हैं आगे चलते हैं भी क्या कर रहे हैं कि अब हमें पहला तो पॉइंट ही किसके ऊपर आना चाहिए, रिफ्लेक्सिव पे आएंगे और क्या ही करेंगे, रिफ्लेक्सिव Relation, यहाँ तक ठीक है आपका रिफ्लेक्सिव Relation. अब रिफ्लेक्सिव Relation में हम क्या करने वाले हैं देखिएगा कि आपके लिए कोई भी फॉर ऑल आपका कोई भी अक्स आएगा जो कि ह्यूमन बींग्स के सेट में से आएगा, ठीक है। अब आपको कैसे ना कैसे करके या तो अक्स कोमा अक्स का डबलेट्स आपको इस Relation में दिखा दो, या फिर इसको डोंट, यानी कि यदि आपको नॉट रिफ्लेक्सिव बताना है तो X comma X does not belonging to this relation दिखा दो, यानी कि दो चीज़ें आने वाली है, ठीक है भाई, आने वाली है। अब देखो थोड़ा सा यदि मेरा अक्स है और ये डबलेट्स है तो इसमें से जाएगा, अब इसमें से गुजरेगा तो देखता हूँ क्या होता है। तो पहले तो देखो ये लिखता हूँ कि क्या इसमें से है तो अक्स क्या है, X is wife of X. देखो अक्स है वो कभी भी खुद की वाइफ थोड़ी ना हो सकती है भाई। यहाँ पे जो बैठा हुआ व्यक्ति था वो हस्बैंड है। अब हस्बैंड की पोजीशन किसने ले ली भाई, अब की बार औरतों ने क्या ले ली, यानी कि फीमेल है, फीमेल का मतलब औरत, यानी फीमेल ने क्या ले ली अपनी यहाँ पे, यानी हस्बैंड की पोजीशन इन्होंने ले ली। तो कभी ये अपनी ज़िंदगी में Relation में कभी ये पॉसिबल हुआ है कि कहीं भी एक वाइफ है वो खुद की वाइफ हो जाती है, यानी कहने का मतलब एक लड़की खुद की वाइफ थोड़ी ना हो जाती है, सही है नहीं है? इसका मतलब ये आपका जो बोला हुआ स्टेटमेंट है ये आपका रॉन्ग है, कहने का मतलब। तो हम इसको हटाएंगे, इसका मतलब ये क्या हुआ कि जो अक्स है, X is not, X is not wife of X, इसका मतलब देखो अक्स है कोमा अक्स है वो आपका does not belonging to relation आएगा, हेंस ये आपका रिफ्लेक्सिव Relation नहीं होगा। तो ये क्या होगा, not reflexive relation, not reflexive relation, ठीक है। अब देखिएगा कि यहाँ पे हमने देखिएगा अपना रिफ्लेक्सिव है वो कंप्लीट कर चुके हैं। तो अब चलते हैं अपने किस में, सिमेट्री में। देखो सिमेट्रिक में क्या करते हैं देखिएगा, Symmetric relation. अब देखो सिमेट्रिक Relation में क्या करना होता है वो हमें पता है पहले से ही। जो इसकी बेसिक जो डेफिनेशन है वो क्या है भाई, कोई भी आपका यदि एक्स और वाई नाम का कोई भी पेयर है, ठीक है, ऑर्डर्ड पेयर वो आपके Relation में है, तो ये क्या करता है कि ये इम्प्लाई करता है कि ये इसका जो रिवर्स वर्जन है वो भी आपके किस में आएगा, इस Relation में आएगा, ठीक है। तो इसके बाद में हम देखते हैं भाई ये आपके Relation में है तो Relation की प्रॉपर्टी से गोस थ्रू होगा। दैट मीन्स क्या होगा भाई, X is wife of Y, ठीक है, यानी एक्स है वो वाइफ है किसकी, X is wife of Y, ठीक है, ये आपका एक कंडीशन था। और ये दूसरा जो, अब देखो इसी की हेल्प से हमें प्रूफ करना है। क्या प्रूफ करेंगे कि जो आपका जो वाई कोमा है वो इसमें आए, ठीक है। अब इसमें हम क्या कर सकते हैं कि पहले इसी Relation के गोस थ्रू होते हुए चलेंगे, तो हम क्या लिखेंगे भाई कि आपका बोलने का मतलब है कि जो आपका वाई कोमा एक्स है ना वो भी आपके किस में होना चाहिए, Relation में आना चाहिए, ठीक है। यानी Relation में आएगा नहीं आएगा वो देखते हैं भाई। यदि आपका ये देखो कि वाई कोमा यदि ये क्या होगा इस Relation में आ गया तो हम क्या लिखेंगे, सपोज यदि हम क्या करेंगे कि यहाँ से हम चेक करेंगे कि वी, वी चेक, वी चेक क्या करेंगे भाई, जो आपका वाई कोमा एक्स है वो भी आपका किस में आना चाहिए, Relation में, यानी चेक कर रहे हैं, ठीक है, चेक कर रहे हैं। इसका मतलब देखो क्या है कि भाई ये क्या हो सकता है, वाई है, y is, y is wife of X, ये, ठीक है। इसका मतलब देखो कि यहाँ पे वाई आपका क्या था, गिवन है, ये आपका हस्बैंड ही होगा, ठीक है, समझ में आई, हस्बैंड एच, यानी कि ये आपका क्या है, आपका मेल वर्जन है, ये आपका क्या है, फीमेल वर्जन है, ठीक है। अब आपने यहाँ पे क्या बोला कि वाई है वो इसका क्या हो सकता है, एक्स का क्या होगा, वाई है वो एक्स, वाई है वो एक्स की क्या है, वाइफ है। दैट मीन्स आपने क्या कर दिया कि हस्बैंड को क्या बना दिया, वाइफ बना दी किसकी, एक्स की। ये पॉसिबल थोड़ी ना है कि भाई आपका ये क्या है, मेल है और ये आपका फीमेल है, ये पॉसिबल ही नहीं है, है ना, कि भाई ये आपका क्या है, वाइफ हो ही नहीं सकती मेल, ये तो इसका हस्बैंड हो सकता है ना। दैट मीन्स यहाँ पे क्या होगा कि ये अपना बोलना ये करेक्ट नहीं है कि क्या होगा कि यहाँ से इस लाइन को क्या करेंगे, चेंज करेंगे, है ना, कि ये क्या लिखेंगे, y is not wife of X, है ना, इसको भी हटा दो, चेक कर लिया हमने। तो यहाँ से देखो थोड़ा सा ये इसलिए कर रहे हैं कि भाई आपको पता होना चाहिए, रिवर्स तो यही होता है ना कि भाई इससे हम इसको उल्टा करके लिखेंगे ना, वाई इज, है ना, ये करने वाले हैं। इसलिए मैंने पहले वो देखा कि हाँ भाई इसको चेक तो करें कि वाई कोमा एक्स है वो इसके Relation में आएगा। यदि वाई कोमा एक्स हमने सपोज किया कि Relation में, इसका मतलब ये इसकी प्रॉपर्टी से गोज थ्रू होगा, और इसका मतलब यानी कि वाई यहाँ पे क्या हो गया, वाई है वो किसकी वाइफ हो गई, किसकी, एक्स की, यानी that means हमने हस्बैंड को क्या बना दिया, वाइफ बना दी किसकी, एक्स की, और एक्स आपका क्या है, फीमेल है, ये तो पॉसिबल ही नहीं हो सकता। That means Y is not a wife of X, तो that's why क्या होगा कि यहाँ से जो वाई कोमा एक्स आपका होगा वो आपका Relation में नहीं आएगा, Relation में नहीं आएगा। That means ये क्या होगा कि हेंस जो आपका Relation होगा, Relation R is not wife, relation R is not wife नहीं, so not symmetric, symmetric relation ये, ठीक है, ठीक है। अब देखते हैं भाई इसके बाद का, यहाँ से आपको सिमेट्रिक समझ में आ गया। इसके then after हम डिस्कशन करने वाले अपने नेक्स्ट पार्ट को। देखिए क्या है वो आपका ट्रांजिटिव Relation. Transitive Relation. अब ट्रांजिटिव Relation में वही आपको पता है कि इफ क्या होता है कि भाई आपको एक्स, एक्स और वाई आपका किस में होता है, Relation में होता है, ठीक है, एंड वाई और जेड भी आपका किस में होता है, Relation में होता है, ठीक है। तो दूसरी बात आपको क्या करना है कि यहाँ से तो आप ये इंप्लाई करता है कि जो एक्स कोमा जेड है वो भी आपका किस में होगा, Relation में आएगा। ये आपको मुख्य मुख्य बातें हैं भाई ट्रांजिटिव को देखने की। अब देखो ये आपके Relation में है तो Relation की प्रॉपर्टी से गोज थ्रू होगा। तो यहाँ से देखते हैं कि भाई एक्स है वो एक्स क्या है, X is wife of Y, that means Y आपका यहाँ पे क्या है, हस्बैंड का काम कर रहा है। हस्बैंड बोले तो एच लिख लेना समझने के लिए, ओनली समझने के लिए, ठीक है। दूसरी बात देखो ये वाई है वो वाई कोमा जेड भी आपका Relation में है, that means Y.